नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल में दोस्तों 21 अगस्त सुमवार की रात चुपचाप फेंक देना यहाँ पर पांच काली मिर्च जीवन के हर दुख से मिल जाएगी आपको मुक्ती शनिदेव महराज जी की कृपा से आपके जीवन में ह अगर आप अपने जीवन में चल रही हर तरहे की समस्या परेशानी दुख से मुक्ती पाना चाहते हैं और अगर आपका भाग्य और किस्मत बदल जाए आपका साथ दे तो सुमवार के दिन सिर्फ काली मिर्च का उपाय कर लीजिये जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्र में वर्णन है जोतिश शास्त्र में कहा गया है काली मिर्च शनी ग्रह का कारक वस्तु होती है अगर आपके जीवन में आप शनी दोश से परिशान है घर का वास्तुदोश ठीक नहीं है किसी बीमारी ने आपको जकड लिया है आपके जीवन में शनीग्रह अच्छा नहीं चल रहा है, काली मिर्च शनीग्रह से जुड़ी हुई होती है, और अगर आपने काली मिर्च का उपाय सुमवार के दिन किया तो, यकीन मानिये इसका आपको पलट करके करोडों गुना लाभ मिलेगा, ये सक्ट्य है बिना मेहंत। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में ऐसा चमतकार हो, तो आज इस वीडियो में बताए हुए उन उपायों को कर लीजिए, जो आपको काली मिर्च के द्वारा सुमवार के दिन करना है, और आप अपने जीवन में देखेंगे कि आपको एक सकारात्मक और चमतकारी ब देखेंगे कैसे आपको सुख समरिधी धन ऐश्वर्य की प्राप्ती होगी, दोस्तों ध्यान रखिएगा काली मिर्च का उपाय सुमवार के दिन किया जाता है, तो ये कभी भी खाली नहीं जाता है, बलकि काली मिर्च का उपाय करके आप अपने जीवन में अपने भाग्य और भाग्य का साथ पा सकते हैं, देखिए दोस्तों आपके जीवन की कैसी भी मनोकाम न हो आपके जीवन की कैसी भी, परिशानी हो हर चीज का निवारण, आपको शनी देव जी के पास ही मिलेगा क्योंकि शनी दे कितना भी परिश्रम कर ले कभी भी उसका कुछ भी नहीं हो सकता है, वो कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है, परंतु कर किसी मानव का शनीग्रह मजबूत है, और वो मानव गलत निर्ने भी लेगा, उस निर्ने से भी उसको फायदा पहुचता है, इसलिए हमारे धर्म शास्त किसी मानव पर पढ़ जाती है, तो वो करोरपती मानव तुरंत ही भिखारी बन जाता है, इसलिए दोस्तों बहुत से लोग जो होते हैं, वो साढहे साती और से डरते हैं, ये बात है, जो शनी महाराज जी की गलत ग्रिश्टी की वजह से किसी भी मानव के जीवन में आ जात है, तो दोस्तों आज हमारे वीडियो में बताए हुए आप लो, काली मिर्च के वहकर लीजिये जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्र में वर्नन है, इन उपायों को करने के बाद आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे एक चमतकारी और सकारात्मक बदलाव है कि ये तुरंत ही आपको लाप देंगे और आपके जीवन में हर तरह की आपको मुक्ती, मिल जाएगी इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि शनी देव जी की क्रिपा आपके और आपके परिवार पर, सदैव बनी रहे शनी देव महराज जी के आशिरवाद से आपके जीव और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और बॉक्स में दीजिए जैशनी महराज जी की और एक काम कीजिएगा कमेंट बॉक्स में अपनी राशी भी डाल दीजिएगा आपकी राशी के अनुसार ऐसा कोई उपाय होगा जिसकों करके आपको कोई लाप पहुँच सकता है वो आपके हम आपके कमेंट के रिपलाई मैं बता देंगे इसलिए दोस्तों सबसे पहले तो आप विडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशी डालना मत भूलिएगा देखिए दोस्तों अब आपको हम काली मिर्च के उन उपायों के बारे में बताने आ रहे हैं जिन उपायों को करके आपके जीवन में आपको कर आत्मक बदलाव देखने को मिलेगा परंतु एक बात का ध्यान रखिएगा काली मिर्च का उपाय तभी लाप देता है जब इसको आप ल उपाय करने है इसलिए दोस्तों आप से निवेदन है कि तक आपने विडियो को लायक नहीं किया है तो विडियो को लाइक कर दीजिए पहला उपाय है आर्थिक कष्टों से मुक्ती पाने का महा उपाय दोस्तों मान लीजिए आपने कोई कर्ज लिया था तो ये बात आपक कश्टों से है और आप चाहते हैं कि आपको आर्थिक से मुक्ती मिल जाए तो ये उपाय कीजिए जो आपको हम बता नहीं रहे हैं देखिए एक मानव के जीवन में आर्थिक दुख आते ही क्यों है क्योंकि उस मानव का शनीग्रह है बहुत ही कमजोर हो जाता है और अगर आपको ये उपाय करना है सोमवार के बाद आपको शनी महाराज जी की कृपा ऐसी मिलेगी कि आपके आर्थिक दुख खत्म हो जाएंगे आपको कोई कर्जा लिया हुआ था जिन्स कर्ज के बोज में आप लोग दपते हुए चले रहे थे वह कर्ज भी खत्म हो जाएगा द लिट्टी के दीपक में या पीतल के दीपक में ये सरसों का तेल ले करके जाना है और वहाँ पर जलाना है पूर्व दिशा में पूर्व दिशा में जलाए शनी महाराज जी के सामने आपको नतमस्तक हो करके खड़ा होना है वहाँ पर ग्यारह बार शनी चालीसा का पाठ कर कर लीजिये ग्यारह बार शनी चालीसा का पाठ करने के बाद आपको उसी जलते हुए दीपक में तीन काली मिर्च डाल देंगे ये उपाय आप लोग तीन सुमवार लगातार कर लीजिये सुमवार के बाद आपको शनी महाराज जी की वो कृपा की आपके उपर कोई ऐसा और यकीन मानिये इस उपाय से आपको बहुत ही ज्यादा लाभ दूसरा उपाय जो हम आपको बताने आ रही हैं दोस्तों वह है घर की बरकत का महान ये एक ऐसा उपाय है जिसको आप करेंगे तो आपके घर की बरकत भी होगी उन्नती भी होगी आपके घर पर मान लीजिये ऐसा कोई दोश है नकारात्मक शक्ती है जिसके हिसाब से आपके घर का माहौल अच्छा नहीं है तो वह नकारात्मक शक्ती हमेशा के लिए चली जाएगी देखिए दोस्तों पूरे सप्ता क्या होता है कि आप बाहर जाते हैं आपके घर के मेंबर्स बाहर जाते हैं और वो जब आते हैं तो अपने साथ कुछ नकारात मक्षक्तियों को ले आते हैं जिसकी वजह से आपके घर में माहौल बिगड जाता है और आप चाहते हैं कि यह नकारात मक्षक्तियां आपके घर से हमेशा के लिए चली जाए सभी सुमवार को सूर्यास्त के बाद घर के मुख्यद के बाहर एक सर्सों के तेल का दीपक जलाए एक सर्सों के तेल का दीपक जलाने के बाद आपको उसमें एक काली मिर्च डालनी है काली मिर्च डालने से पहले आपको सिर्फ इतना बोलना है जै शनी देव जी की इतना आपको बस बोलना मान के पूरे सपता शनी देव जी की क प्रिपा में बना रहेगा तीसरा उपाय है शनी दोश से मुक्ती पाने का महाउपाय दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि शनी दोश से आपको मुक्ती मिल जाए जैसे मान लीजिए आपकी साढ़े साती चल रही है तो आपको क्या करना है देखिए दोस्तों यानि दोश वैसे म प्रोटी तो नहीं मिल पाती एक बात को समच लीजिये. शनीदोष के प्रकोप को कम किया जा सकता है. यह बात ध्यान रखिएगा. हमारे धर्म शास्ट्रों में साफ-साफ कहा गया है कि शनीदोष से कुई भी नहीं पासकता है अगर किसी मानव की साढ़े साती चल रही है किसी मानव की गाडियां चल रही है तो उसको जेलना ही पड़ेगा परंतु आप चाहे तो उसके प्रकोप को खत्म कर सकते हैं अब आप खत्म करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है जब तक की साढ़े साती चल रही है जब तक आपकी गाडियां चल रही है, एक काला कपड़ा लीजिए, एक काले कपड़े में आप लोग 51 काली मिर्च डाली है, 51 काली मिर्च पर 11 रुपए डाली है, 11 रुपए में 10 रुपए का नोट होना चाहिए, एक रुपए का सिक्का होना चाहिए, इसको काले धागे से ब उसका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा, अगर कोई मानव आप से ये कहता है कि शनी दोश खत्म किया जा सकता है, तो वो जूट बोल रहा है, दोस्तों हमारे धर्म शास्त्र में ऐसा कोई उपाई ही नहीं है, कि शनी दोश को खत्म किया जा सके, हमारा चैनल आपको वही जानकारी देता है, दोस्तों जो एकदम सटीक जानकारी होता है, हम आपको कभी भी बहकाते नहीं है, हम कोशिश यही, करते हैं कि आप भला हो सके परंतु आप से निवेदन है, विडियो लाइक करना मत भूलिएगा चौथा उपाय है व्यापार को. चलाने का महाउपाय अगर आपका व्यापार ठब पड़ा हुआ है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, तो दोस्तों इसकी कई वजह हो सकती है, हो सकता है कि आपके व्यापार में किसी ने नजर लगा दी है, हो सकता है कि आपके व्यापार पर ऐसा कोई दोश लग गया है, और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल पड़े तो आपको करना होगा, बहुत ही आसान सा उपाय हम आपको बताने आ रही हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों देखिए आपको बस यही करना, हैं शनी मंदिर जाना है, शनी मंदिर जाईए सबसे पहले शनी मंदिर जाने के बाद एक सरसों के तेल का दीपक जलाएंगे ध्यान रखियेगा उसमें एक काली मिर्च डाल दीजिएगा ये शनी जी के सामने करना है आपको आप थोड़ा वहां से दूर हट जाए शनी देव महाराज की दृष्टी के सामने आपको एक काला कपड़ा लेना है काले क अब इस काले कपड़े की बना लीजिए आपको पोटली इस पोटली को आपने जो बनाया है इसको आपको सुमवार की रात को आपको ये उपाय करना है सूरियास्त के बाद और इसी पोटली को तुरंत ही ले जाकर अपने व्यापार मतलब अपनी दुकान में जहां से आप वहाँ पर लेजा करके रख दीजिये सिर्फ इतना उपाय इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो आपका बंद पड़ा व्यापार शनी महाराज जी की कृपा से चल पड़ेगा ये आज का नहीं प्राचीन काल के समय का वह महाउपाय है दोस्तों जो आपके जीवन में बरकत चला सकता है और आपके व्यापार को वापस से चला सकता है तो तुरंट कमेंट बॉक्स में लिख दीजिये जैशनी महाराज जी की जो उपाय हम आपको बताने रहे हैं वह है रोग मुक्ति का महाउपाय अगर आपके घर पर कोई भी मानव बहुत बीमार है वह इलाज करा करा के अपना ठक गया है और वह चाहता है कि वह ठीक हो जाए तो एक महाउपाय आप हमारे कहने से करवा लीजिये मानव से और वो मानव बिलकुल ठीक हो जाएगा ये उपाय लगातार सोंबार करना है पांच सोंबार के बाद वह रोगी मानव शनिदेव महाराज जी की क्रिपा से खीक हो जाएगा आप करना कैसे उपाय इस बात को सुन लीजिएगा देखिए ये दिन के समय भी किया जा सकता है रात के समय भी किया जा सकता है तो ये उपाय करने के लिए आपको चाहिए ग्यारा काली मिर्च जो भी मानव आपके घर पर रोगी है उसको उसके हाथ में दाएं हाथ में ग्यारा काली मिर्च दे दीजिए उसके बाएं हाथ में दे दीजिए साथ रोटी अब उस मानव से कहिए कि उस ग्यारा काली मिर्च को अपने सर के उपर से बाईं और से दाईं और लेफ्ट टु साथ बार इस काली मिर्च को घुमाए, साथ काली मिर्च को घुमाने के बाद, इसको अपने घर के मुख्यदवार के दूसरी तरफ कहीं भी फेक दे, और इस साथ रोटी को किसी भी काले कुत्ते को खिला दे, ये उपाय पांच सोमवार कर ले, वरोगी और पांच सोमवार के बाद, वह मानव बिलकुल ठीक हो, जाएगा शनी देव जी की क्रिपा से दोस्तों ये कुछ ऐसे उपाय थे जो, आपके जीवन को बदल करके रख सकते हैं, तो वीडियो लाइक करना मत भूलिये आज के लिए इतना ही